Welcome back dear students. यहाँ पर हम एक इंपॉर्टेंट केस देखने वाले हैं जो बायोलॉजी का एक इंटरेस्टिंग केस है, यानी कि हम बात करने वाले हैं यहाँ पर म्यूचुअलिज्म की बात करने वाले हैं। आपने देखा होगा कि जो Mediterian Orchid Ophrys जो प्लांट होता है उसके अंदर एक्चुअल में जो पोलिनेशन होता है वो बीज और बम्बल बीज के द्वारा होता है। जनरली बम्बल बीज जो होती है इनका पोलिनेशन करती है। आप इधर आप देख पा रहे होंगे कि ये आपको दिखाई दे रहा है, इसका फ्लावर दिखाई दे रहा है और इसके ऊपर आपको बम्बल बीज यहाँ पर ये दिखाई दे रही है, इस तरीके की ये बम्बल बीज दिखाई देती है। तो इसकी एक पंखुड़ी जो होती है इस प्लांट की, यानी कि इस Mediterian Orchid प्लांट की एक पंखुड़ी जो होती है एक प्रकार से इस तरीके से डेवलप हो जाती है, इस प्रकार से बदल जाती है कि वो बिल्कुल ही इसके जो फीमेल बम्बल बीज होती है उसकी तरह दिखती है। तो ये मेल बम्बल बीज या बम हाँ बीज कह दो इसको, ये जब एक्चुअल में पोलिनेशन करने के लिए आता है पर, या फिर हम ये कह दें कि कोपुलेशन करने के लिए आता है, इसको देखकर वो अट्रैक्ट होता है, इस फीमेल को देखकर वो क्या होता है, अट्रैक्ट होता है और फाइनली अट्रैक्ट होकर वो वहाँ पर बैठ जाता है उस फ्लावर के ऊपर और वहाँ पर सूडो कॉपुलेशन करने लग जाता है। जिस तरीके से इस प्रकार से जब वो सूडो कॉपुलेशन करता है तो सूडो कॉपुलेशन के दौरान उसके ऊपर वो पोलन ग्रेन्स जो है वो चिपक जाते हैं और इस वजह से फाइनली जब पोलन ग्रेन्स उसके ऊपर चिपक जाते हैं तब इसी तरीके से जब वहाँ से उड़कर वो दूसरे फ्लावर पे जाता है तो उसी तरीके के फ्लावर्स उसको ऐसा दिखाई देता है जैसे फीमेल बम्बल बीज होगी, तो वापस वहाँ पर बैठ के सूडो कॉपुलेशन करने लगता है और इस तरीके से वहाँ पर वो जो पोलन ग्रेन्स है वो जाकर गिर जाते हैं और इस तरीके से पोलिनेशन होता है। तो यानी कि यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि सेक्सुअल डिसीट का एक एग्जाम्पल है जहां पर जो मेल बम्बल बीज जो होता है वो इस फ्लावर का, ऑर्किड के फ्लावर का यहाँ पर पोलिनेशन करवाता है। इस तरीके के कई सारे इंटरेस्टिंग यहाँ पर फिनोमिना आपको बायोलॉजिकल वर्ल्ड में देखने को मिलते हैं। ये आपने अभी जो देखा, आप पहले के वीडियोस भी आप देख सकते हैं, जैसे फीग और वास्प के अंदर भी एक इंपॉर्टेंट स्टोरी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। युक्का एंड मोथ प्लांट में भी आपको इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस तरीके की और भी हम कहानियाँ देखेंगे। I hope कि आपको ये शॉर्ट जो है, जो इंटरेस्टिंग कहानी है, पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।